नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर Sikho Hindi Me. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी Gionee का Mobile जिसका मॉडल नंबर है Gionee F205 Pro और आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि आपका Mobile Gionee पे रुक जा रहा है या फिर ऑफ होके बार बार Gionee के आइकन पे आके रुक रहा है। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, आपका ऑन हो रहा है फ़ोन, फिर आपको Gionee के आइकन पे रुक जा रहा है। या तो कई बार कोई ऐसा इशू होता है कि नीचे की साइड फास्ट बूट मोड लिखा हुआ आता है, वहाँ पे आपका फ़ोन हैंग हो जाता है, वहीं पे रुक जाता है। तो ये सभी प्रॉब्लम कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो दोस्तों यह मेथड आप और भी Gionee के मोबाइलों में यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए फ्रेंड्स, पहले मैं आपको यहाँ पे चेक कराया तो ये देखिए Gionee के आइकन पे यहाँ पे रुक जा रहा है, इसके आगे ये नहीं बढ़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये काफ़ी टाइम तक ये यहीं पे ही रुका रहेगा आपका Gionee के आइकन पे ही। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले ओपन करना है अपने Mobile के बैक पैनल को। ठीक है, फिर आपको निकाल लेनी है बैटरी इस तरीके से। और इसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ मॉडल नंबर और शो कराया था Gionee F205 Pro। अब इसको आपको दोबारा से लगा लेना है। फिर इसके बाद बैक पैनल को इसको सेट कर लेना है और यहाँ पे आपको मिलेगा वॉल्यूम अप का बटन और यहाँ पावर बटन। तो आपको इन दोनों बटन को एक साथ दबा लेना है इस तरीके से। अब आपको वॉल्यूम का बटन दबाए रखना है और पावर बटन को छोड़ देना है, जो कि आपको ऑन ऑफ का बटन है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे इस तरीके से। तो आपको वॉल्यूम अप की मदद से, ये देखिए friends, volume up to select select करने के लिए और वॉल्यूम डाउन जो है वो ओके करने के लिए है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको वॉल्यूम अप की मदद से इसको ऊपर नीचे जो भी करना है इसको मदद से ही करना पड़ेगा, वॉल्यूम अप की मदद से। तो हम इसको इस तरीके से करने के बाद रिकवरी मोड पे ले आएंगे इस एरो को, और इसके बाद वॉल्यूम डाउन की मदद से इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ओके कर देंगे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा Mobile जो है रिकवरी मोड में चला गया है। तो यहाँ पे आपको थोड़ी देर के लिए वेट करना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास कुछ ऑप्शंस और शो हो गए हैं। अब आपको वॉल्यूम डाउन की मदद से नीचे की तरफ आना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट का। तो आपको यहाँ पर आने के बाद वॉल्यूम डाउन छोड़ देना है और यहाँ पे आपको पावर बटन दबाना है इस तरीके से। फिर आपको वॉल्यूम डाउन की मदद से एक बार और नीचे आना है और फिर पावर बटन दबाना है एक बार इस तरीके से। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारा फैक्ट्री डाटा रीसेट हो रहा है, ये देखेंगे आप वाइप डाटा यहाँ पे हो चुका है। अब आपको फर्स्ट ऑप्शन जो आपको दिख रहा है रिबूट सिस्टम नाउ का, तो आपको इसी पे पावर बटन की मदद से इसको रिबूट सिस्टम नाउ पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद यहाँ पे हमारा फ़ोन रिबूट होगा, बंद होकर चालू होगा। तो दोस्तों इस सेटिंग के बाद आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपका फ़ोन थोड़ी देर में ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप वेट कर लीजिएगा फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।